Hello and welcome back students, welcome back to Vision Academy. तो आज हमारा ट्वेंटियथ डे है Crash Course का, जिसमें आज हम पढ़ने वाले GK and Current Affairs. तो आज हम जो टॉपिक कवर आउट करने वाले that is Indian history and culture, इसको आज हम कवर आउट करने वाले हैं। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हालांकि हम पूरा टॉपिक यहाँ पे कवर आउट नहीं कर पाएंगे, but as far as possible will try to cover out यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ों को, और जो बच जाएगा वो हम आपको वर्कशीट में प्रोवाइड करेंगे। तो वर्कशीट आज का बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, because एक बहुत ही इंटेंसिव वर्कशीट हमने रेडी किया जो कि पॉइंटर बेस्ड है। यहाँ पे कोई भी एमसीक्यू आपको नहीं मिलेगा, because आपको ये चीज़ें याद करने की ज़रूरत है, इसलिए हमने एमसीक्यू को नहीं रखा है। तो उस वर्कशीट में आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स मिलेंगे जिसको आपको एक बार रीड करना है और थरली आपको उसके गो थ्रू करना है, ताकि आप वो अगर वैसे क्वेश्चन आएँ तो एटलीस्ट आपने कहीं ना कहीं रीड किया हो, ऐसा तो एटलीस्ट आपको फील हो, और अगर याद रहेगा तो बहुत ही अच्छी बात है। इसलिए हमने वर्कशीट को बहुत ही इंटेंसिवली डिज़ाइन किया आज वाला। तो आज का वर्कशीट ज़रूर डाउनलोड करना, ठीक है। तो आज हम 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं यहाँ पे। सो हम 25 बोल रहे हैं, बट ये ज़्यादा भी हो सकते हैं, because हर क्वेश्चन में कुछ कुछ और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी होने वाला है साथ ही में, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अभी हम। सबसे पहले देखिए, आप, आ, आपने अगर अभी तक नोट्स और Worksheets के लिए व्हाट्सएप और Telegram को ज्वाइन नहीं है, ज्वाइन कर लीजिए। क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करेंगे इंडियन कल-, indian culture के की तरफ। तो 10 क्वेश्चंस हम लेंगे indian culture का, उसके बाद में हम history पे बढ़ेंगे। तो history के हम यहाँ पे 15 क्वेश्चंस को लेने वाले हैं, ओके, बेस्ड अपॉन history. तो ये एंशिएंट, मॉडर्न वगैरह सब कुछ history को कंबाइंड है, यहाँ पे 15 क्वेश्चन यहाँ पे हम ले रहे हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, a devotional saint and a cobbler by profession was Tulsidas, Surdas, Ravidas या मुलुकदास। तो यहाँ पे आपको एक बताना है कि who is an devotional saint as well as cobbler by profession, Tulsidas, Surdas, Ravidas या मलुकदास। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, रविदास। तो आपने मोस्टली जब भी आप कोई भी कॉबलर के यहाँ पे गए होंगे, जब भी आप कहीं पे लाइक जूते आ, सिलते जो लोग हैं, तो वहाँ पे जब आप गए तो वहाँ पे आपने एक फ़ोटो हमेशा देखा होगा, that is of Saint Ravidas, संत रविदास का वो, गुरु रविदास का वो फ़ोटो रहता है। और रिसेंटली यहाँ पे हम अगर बात करें तो एक करंट अफेयर भी यहाँ से निकल के आ रहा है। करंट अफेयर ये है कि पीएम मोदी ने रिसेंटली रविदास का एक स्टैचू अनवील किया है वाराणसी में on his six hundred and forty seventh birth anniversary. Okay, तो six hundred and forty seventh birth anniversary पे पीएम मोदी ने सेंट, अ, संत रविदास का स्टैचू को अनवील किया। एंड रविदास और रायदास, ओके, उनके दूसरा एक नाम भी है रायदास, भी हम कभी-कभी कहीं-कहीं पे पढ़ने के लिए मिल जाता है। तो रविदास हो या रायदास हो, सेम है यहाँ पे, ठीक है। रविदास और रायदास, वो इनका यहाँ पे टेन्योर क्या है, लाइक बर्थ ईयर है 1267 एंड डेथ ईयर है 1335, was an Indian mystic poet saint of the Bhakti movement during the 15th to 16th century CE. Okay, so from 15th to 16th century ये एक मतलब भक्ति मूवमेंट के सेंट थे, मतलब संत थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Kargam is a folk dance of which state? Kargam कौन से स्टेट का, इंडियन स्टेट का फोक डांस है, वहाँ का कल्चरल डांस है? केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका या फिर आंध्र प्रदेश। ओके, इसका राइट आंसर जो है that is option B, Tamil Nadu. So Tamil Nadu का Kargam is the folk dance of Tamil Nadu. Okay, अब देखो ये क्वेश्चन यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन है कि अगर आपको आता है तो आपको आता है, नहीं आता तो नहीं आता है। इसीलिए आज का जो हमने वर्कशीट बनाया है, ओके, आज के वर्कशीट में आपको सारे folk dance of Indian state wise आपको उसके मेजॉरिटी ऑफ द जो डांस हैं, डांस फॉर्म्स है स्टेट वाइज, उसके आपको एक लिस्ट हमने दे दिया वर्कशीट में आज। तो आज का वर्कशीट जब आप ओपन अप करेंगे तो वहाँ पे कंप्लीट एक आपको वहाँ पे वर्क लाइक एक टेबल मिलेगा जो कि स्टेट वाइज कौन कौन से डांस फॉर्म्स हैं, डिफरेंट डांस फॉर्म्स ये तो उसको भी इंक्लूड किया है हमने। अब देखिए हमने ज़्यादातर यहाँ पे इंक्लूड करने की कोशिश, कुछ अगर बच गए होंगे तो we are really sorry for that, but we have tried to accumulate most of the dance form जो कि स्टेट वाइज हो सकते हैं इंडिया में। सो, उसको आप ज़रूर पढ़िएगा बिकॉज देन आप इस टाइप के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे। इसीलिए मैं बोला था कि 25 क्वेश्चन तो मैं बोलने के लिए बोल रहा हूँ, एक्चुअल में देखोगे तो क्वेश्चन का कोई नंबर यहाँ पे नहीं बनते। नेक्स्ट है Hornbill festival is celebrated in which state. अब देखो ऐसे भी क्वेश्चंस बन जाते हैं, फेस्टिवल रिलेटेड भी क्वेश्चंस आते हैं कि कौन से स्टेट में कौन सा फेस्टिवल मनाया जाए। अब हॉर्नबिल कौन से स्टेट का फेस्टिवल बताना है, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो इसका राइट आंसर जो है दैट इज, इसका राइट आंसर है बी, नागालैंड। तो हॉर्नबिल जो है ये नागालैंड का, नागालैंड में सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, वहाँ का फेस्टिवल है। और फेस्टिवल्स के लिए भी हमने आपको एक कंप्लीट लिस्ट प्रोवाइड किया है इन द वर्कशीट। तो वर्कशीट आप जाके देखोगे तो वहाँ पे फेस्टिवल्स का भी, इंडियन स्टेट वाइज फेस्टिवल्स जो भी होते हैं उसका भी हमने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन टेबल वाइज आपको वहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Panthi is a dance form from which of the following states. So Panthi एक डांस फॉर्म कौन से स्टेट से है, कौन से स्टेट में Panthi is a dance form? Bihar, Orissa, Rajasthan या फिर छत्तीसगढ़। तो the right answer for this is option D, Chhattisgarh. ठीक है, वंस अगेन वर्कशीट में डांस फॉर्म्स का एक लिस्ट दिया गया, डू स्टडी देम एट, मतलब उसको पढ़ना ज़रूर। Okay, do study that because बहुत इंपॉर्टेंट है और याद रखने की भी कोशिश ज़रूर करना। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ का एक डांस फॉर्म है that is Panthi. Okay, next, The famous Madhubani artist who won the Bihar Ratna in 1984 is whom? Okay, the famous Madhubani artist, famous Madhubani artist कौन है जिसने बिहार रत्न जीता है इन 1984? सीता देवी, शशिकला देवी, महासुंदरी देवी या फिर Ganga Devi? The right answer to this question is option A, Sita Devi. ठीक है, तो सीता देवी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सीता देवी बर्थ ईयर है 1914, डेथ ईयर है 2005, was an Indian artist specializing in painting in the Madhubani tradition. So Madhubani is an traditional paint या फिर traditional art form है, and she was specialized into it. Okay, this is her picture. She is one of the most well-known Madhubani artists from India and was one of the first to receive national recognition for the art form, receiving a number of awards for her work, including the Padma Shri. So उन्होंने पद्मश्री अवार्ड भी जीता था, that is one of the highest civilian awards in India. Okay, so that is a national awards में अगर हम देखें तो that is one of the highest civilian awards in India. So Padma Shri उनको दिया गया था in 1981, and at the same time in 1984 she was awarded with, उनको कौन सा अवार्ड मिला था? बिहार रत्न अवार्ड मिला था, बिहार रत्न सम्मान उनको दिया गया था इन 1984। ओके, सो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Sita Devi was an Madhubani artist. अब देखो हम सारे क्वेश्चन तो कवर नहीं कर, but as far as possible we are trying to cover it out for you. Okay, Pandit Bhimsen Joshi is related to which form of art? तो भीमसेन जोशी कौन से फॉर्म ऑफ आर्ट से रिलेटेड है? हिंदुस-, हिंदुस्तानी वोकलिस्ट, फ्लूट प्लेयर, सितार मैस्ट्रो या फिर Odissi dancer. So the answer to this is option A. तो भी-, Pandit Bhimsen Joshi is an Hindustani vocalist. Okay, so Bhimsen Gururaj Joshi वो उनका पूरा नाम है। ओके, पंडित भीमसेन जोशी, हम पंडित उनको इसलिए बोलते हैं because he is an scholar in his subject, so that is the reason we use the word Pandit. So Pandit Bhimsen Gururaj Joshi is his full name. Okay, was an Indian singer from Karnataka in the Hindustani classical tradition. So he was from Karnataka and he learned Hindustani classical tr-, tradi-, uh, classical tradition of m-, music. He was known for khayal form of singing as well as for his popular renditions of devotional music, bhajans and abhangs. He recited the Bharat, he sorry, he received the Bharat Ratna. Okay, not recited, I'm really sorry for that. He received Bharat Ratna, India's highest civilian award in 2009. So he was also awarded Bharat Ratna. Okay, इनको भी भारत रत्न मिला था, the highest civilian. Okay, okay, it is the highest, it is, it is not one of the highest, but it is the highest civilian award in India. Okay, and received in 2009. Okay, chalo. Getting to the next question, to which of the following state does the folk song Bhawaiya belong? तो Bhawaiya is an state folk song of which state? तो Bhawaiya is, is it of Jharkhand, Chhattisgarh, West Bengal और Orissa? So the right answer to this question is option C, West Bengal. West Bengal का फोक सॉन्ग है Bhawaiya. Okay, and once again to list all the folk song जो भी स्टाइल्स हैं इंडिया में जो कि कवर अप होते हैं, in the worksheet you will get, आपको एक वर्कशीट में एक टेबल मिल जाएगा जहाँ पे आपको सारे जो भी फोक सॉन्ग के जो स्टाइल्स हैं वो सब आपको मिल जाएंगे इन दिस वर्कशीट। ओके, तो वहाँ पे कौन से स्टेट वाइज कौन से सॉन्ग मतलब वहाँ पे गाया जाता है वो सब आपको मिल जाएगा। Moving ahead to the next, Rath Yatra at Puri is celebrated in honor of which god? This is a very easy question. Okay, and ऐसे questions भी आ सकते हैं because level बहुत ज़्यादा hard नहीं होने वाला इस examination का। तो Lord Shiva, Lord Rama, Lord Jagannath या Lord Vishnu. So we all know कि पुरी में किसका मंदिर है? लॉर्ड जगन्नाथ का, भगवान जगन्नाथ का मंदिर है। सो रथ यात्रा जो कि हर साल होती है वहाँ पे, that is in honor of Lord Jagannath. तो option C will be the right option. Okay, next, who started Ganesh Chaturthi festival? ये सबको पता होना चाहिए, everyone should know this. Ganesh Chaturthi festival किसने शुरू किया था? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पॉल या फिर Mahatma Gandhi. The right answer to this is very simple, that is Bal Gangadhar Tilak. Okay, let understand, let us understand some more things about it. कुछ और भी चीज़ें जान लेते हैं। In nineteen eighty-three, sorry, in 1893, okay, not 1983, in 1893 it was the first time जबकि बाल गंगाधर तिलक ने इसको स्टार्ट किया था in Maharashtra. Okay, so first year जबकि इसको स्टार्ट किया गया था that was 1893. Okay, चलो moving ahead next, Eri silk belongs to which or which state of India? Eri silk, okay, Eri silk एक काइंड का टेक्सटाइल है। ओके, तो एक काइंड का टेक्सटाइल है, ये कौन से स्टेट से बिलोंग करता है वो बताना। उत्तर प्रदेश, मेघालय, तमिलनाडु या Maharashtra. The right answer to this question is Meghalaya, option B. तो Eri silk belongs to the state of Meghalaya, ठीक है। और वंस अगेन हमने टेक्सटाइल स्टाइल्स जो भी होते हैं इंडिया में, ओके, उन सब का एक लिस्ट आपको प्रोवाइड किया है और ऑल्सो एक मैप दिया है जिसको आपको, जिसकी वजह से आपको लाइक पढ़ने में थोड़ी और आसानी हो सकती है। वर्कशीट में आप उसको, आपको वो भी मिल जाएगा आज के वर्कशीट में। तो बहुत इसलिए हम, मैंने कहा ना कि आज का वर्कशीट हमने बहुत ही लाइक ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बनाया, बहुत सारी चीज़ों को उसमें इंक्लूड किया है और मोस्टली इसमें से अगर कल्चर बेस्ड में क्वेश्चन आता है ना तो चांसेस है कि ये वर्कशीट से ज़रूर आ जाएगा। ओके, सो कल्चर बेस्ड में अगर क्वेश्चन आएगा ना, कल्चर या history से रिलेटेड क्वेश्चन अगर आएंगे तो there is an very good chance कि यही वर्कशीट से आ सकता है। Okay, there is an very good chance into it. चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब हम, हमारा जो history का सेक्शन है, will, will starting with that history section. अभी जो हमने 10 क्वेश्चंस किए थे वो कल्चर रिलेटेड थे। अब आप ये मत सोचना कि सर ने सिर्फ 10 ही क्वेश्चन कराए हैं। देखो 10 क्वेश्चन कराए बट आपको इन्फॉर्मेशन भी बहुत सारा मैं दे रहा हूँ जो कि वर्कशीट में आपको मिलने वाला है। एंड देखो GK is not something that we teach you, okay, this is all, this is something that you learn और जो आपको आना चाहिए, okay. So that is nothing of, यहाँ पे कोई लॉजिक नहीं जो मैं आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ। There is only pointers, there is only like important things, dates वगैरह, वो सारी चीज़ें होती हैं जो आपको याद करने की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे there is nothing for a logical order to teach you, okay. Current affairs है तो करंट अफेयर्स एक्सप्लेन कर सकता हूँ क्या कैसे रिलेटेड हुआ है, क्या सारी चीज़ें, but GK is something that you have to learn and remember, okay. चलो, which, which area of India was known as Avantika? Okay, कौन सा एरिया इंडिया का था इन एंशिएंट इंडिया जिसको अवंतिका नाम से जाना जाता था? अवध, रोहिलखंड, बुंदेलखंड या मालवा? तो the right answer to this is option D, Malwa. Malwa was known as, okay, Malwa was known as Avantika. Okay, यहाँ पे अगर थोड़ा इन्फॉर्मेशन देखें तो an ancient city Malwa situated on the eastern bank of the Shipra river Ujjain was known as Avantika. और आज के टाइम पे हम मालवा के नाम से जानते हैं, ओके, वाज नोन एज मतलब उज्जैन शिप्रा रिवर के नियर एंड उज्जैन में, ओके, एक, एक शहर हुआ करता था, एक, एक मतलब एक काइंड ऑफ एक एरिया था जिसका अवंतिका नाम था। It emerge as an potential centre of potential centre of central India around 600 BCE. Okay, तो 600 BCE, that means it is before Christ. तो बिफोर क्राइस्ट के 600 BC में it emerged as an political center for in the central India. ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Banabhatta was the court poet of which emperor? Okay, very factual question, fact based है ये क्वेश्चन। बाणाभट्ट कौन से एम्परर या फिर कौन से राजा के कोर्ट में थे? So Banabhatta, option A Vikramaditya, Kumar Gupta, Harshavardhana या फिर Kanishka. The right answer to this is option C, Harshavardhan. Okay, so in the court of Emperor Harshvardhan, Banabhatta poet थे। Okay, next, the Great Silk Route to the Indians was opened by, there was a great silk route, okay, called Great Silk Route to the Indians was opened by Kanishka, Ashoka, Harsha या फिर Fahian. So the right answer to this question is option A, Kanishka. Kanishka rulers ने, okay, कनिष्क ने इसको स्टार्ट किया था, कनिष्क रूलर ने इसको स्टार्ट किया था। Okay, the Great Silk Route. Who started the Shaka era? Okay, who started the Shaka era, which is still used by the government of India? Now Shaka era is an calendar, okay, uh, that marks the center point. Okay, so it was started by Kanishka, Vikramaditya, Samudragupta or Ashoka. So who started it? तो इसका right answer है option A. Once again, Kanishka started it. Okay, and getting to the more information about it, तो Kanishka was the emperor of the Kushana Empire. Okay, Kushana Empire के जो कुशाना एम्पायर था उसके एक रूलर थे कनिष्क, ओके, उसके एक राजा थे कनिष्क, और from 17 AD onwards he started the Shaka year. तो 78 AD, Okay, 78 AD. Okay, that this means that Shaka year means यहाँ पे कि he marked this as a center, मतलब यहाँ से zero as in शुरू होगा. The Shaka era, for Shaka era यहाँ से zero consider किया जाएगा. That means कि अगर हम देखें तो like from Christianity we come from like we have zero and then we have got BC and we have got A, AD, right? So before Christ and Anno Domini. But now अगर हम यहाँ पे कंसीडर करें तो 78 AD was marked as the zero year by the Kanishk, Kanishk emperor of the Kushana Empire. Okay, so this is it, and this is still till date used by the government of India. Okay, next, which, uh, with which of the following is the classic Jivaka Chintamani in Tamil associated? So in Tamil, Jivaka Chintamani is associated with which religion? Jainism, Buddhism, Hinduism or Christianity? So the right answer to this is option A. It is related to Jainism. Okay, let's get to the some of the information of Jivaka Chintamani. So Jivaka Chintamani is one of the five great Tamil epics. Okay, so it is one of the five great epics. Epics means kahaniya. Okay, so out of the five great epics that is in Tamil, so Jivaka Chintamani is one of that, authored by a Madurai based author Jain. Okay, his name was Tiru Tirutak Tirutak Katevar. Okay, uh, I'm really sorry if I'm uh, like मैं pronounce इसको right कर रहा हूँ कि नहीं, I'm I don't know. Tiru Tirutak Katevar. Okay, Tirutak Katevar was the author of this Jivaka Chintamani in the early 10th century. The epic of the story, uh, the epic is a story of a, okay, what is this epic? Matlab, what is this? What does it explains? So it is a story of a prince who is the perfect master of all arts, perfect warrior and perfect lover with numerous wives. Okay, the G the Jivaka Chintamani, okay, this is another type of, uh, like a form, form of जिसमें हम जीविका चिंतामणि को लिखते हैं. Okay, that is Sivaka Chintamani. Okay, it is sometime also written as Sivaka Chintamani, okay, instead of Jivaka Chintamani, and it is also known as Mananul. Okay, in Tamil it is known as Mananul. ठीक है, चलो getting ahead, ahead, the words Satyameva Jayate in the state emblem of India were taken from. तो जो सत्यमेव जयते हमको जो वर्ड्स दिखाई देते हैं ये कहाँ से लिए गए थे? उपनिषद, सामवेद, ऋग्वेद या रामायणा? The option to right option to this is Upanishad. Okay, so it was taken from Upanishad, one of the Upanishads, जिसका मीनिंग होता है truth alone Triumphs. Okay, so this is the meaning for Satyameva Jayate. Okay, chalo moving ahead next. So which among the following has not been found in the excavation of the Harappan sites? So जब Harappan sites को excavate किया गया था तो वहाँ पे क्या नहीं फाउंड हुआ था? Drains and well, fort, reservoirs, temple with shikhar. So the right option to this is option D, temple with shikhar. Shikhar means the dome, जो top में dome होता है. So that was not found in the Harappan sites. Next, the title Indian Napoleon has been attached to Chandragupta Maurya, Samudragupta, Chandragupta I या फिर Harshvardhan. Okay, so the right option to this is, is the right answer is Samudragupta is known as the Indian Napoleon. Okay, Samudragupta is known as the Indian Napo- Napoleon. ठीक है, next, with whom is Junagadh rock inscription associated? तो Junagadh rock inscription, that means there is in Junagadh rock, uh, like कुछ uh, हमारे पास में remains हैं, तो that is related to which of the rulers? Rudra Daman, Bimbisara, Chandragupta II, Gautamiputra Satakarni. Okay, so who is related to this? So option A, Rudra Daman, is related to the Junagadh rock inscription. Okay, next, which was the only Indus site with an artificial brick dockyard? तो Indus जो sites थे, okay, which is the only Indus site which, uh, with a with an artificial brick dockyard, जहाँ पे artificial brick से dockyard बनाया गया था। लोथल, कालीबंगन, हड़प्पा या Mohenjo-daro. The right answer to this is option A. So option A is the right answer, that is Lothal. So Lothal was the only Indus site जहाँ पे artificial brick से dockyard मिला था. Next question is Harth-, Harshvardhan organized his religious assembly at. So the King Harshvardhan. Now this is, these questions are related to ancient India, okay? और ऐसे questions आने का rare chances है, but we are covering it just because at least आपको कुछ थोड़ा बहुत पता होना चाहिए. So Harshvardhan organized his religious assembly at Mathura, Prayag, Varanasi और Tamral, Tamralipat. The right answer to this question is Prayag. Okay, so option B is the right answer. ठीक है. 23rd question is, who was the first known Gupta ruler? तो Gupta ruler में, okay, in the Gupta dynasty, who was the first ruler? Okay, Shri Gupta, Chandragupta I, Ghatotkacha और Kumar Gupta I. So the right answer, इसका भी right answer होगा option A, Shri Gupta. Shri Gupta was the first ruler of the Gupta dynasty. Okay, he is, he was the first ruler of the Gupta dynasty. Which of the following literary works belongs to classical Sanskrit literature? Dhammapada, Vedas, Meghadutam, Dighanikaya. So इसमें से कौन सा लिटरेरी वर्क है जो कि क्लासिकल संस्कृत लिटरेचर को में belongs to the classical Sanskrit literature? Dhammapada, Vedas, Meghadutam और Dighanikaya. The right answer for this is option C, Meghadutam. तो मेघदूतम जो है that is the classical Sanskrit literature. Okay, it belongs to the classical Sanskrit literature. In Mauryan dynasty, Kalinga War took place in the year. In Mauryan dynasty, okay, Mauryan dynasty, the founder of the Mauryan dynasty was Chandragupta, okay, and the Kalinga War took place in the year 260 BC, 261 BC, 126 BC or 232 BC. Okay, so the right answer to this is option B. Option B will be the right option to it. Okay, और इसके बारे में थोड़ा सा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी चलो एक बार देख लेते हैं। The Kalinga War, the Kalinga War ended in 261 BC, was fought in ancient India between the Mauryan Empire under Ashoka and Kalinga. Okay, so the ruler that fought this is Ashoka and Kalinga के बीच में fought हुआ था, like fight हुई यहाँ पे हुई थी। मौर्यन एम्पायर के किंग थे, रूलर थे Ashoka. An independent feudal kingdom located on the east coast in the present day pre-, present day state of Orissa and northern parts of the Andhra Pradesh. It is presumed that the battle was fought on Dhauli Hills in Dhauli, which is situated on the banks of the Dayanagar, Daya River. Okay, so right now आज के दिन में धौली हिल्स है। The Kalinga War was one of the largest and the deadliest battle in the Indian history. So in the Indian history, it was one of the deadliest battle considered because nearly two lakh and fifty thousand people lost their lives in this battle. Okay, this was one of the major war that Ashoka fought after his accession to the throne. मतलब कि जब वो राजा बन गया था, जब अशोका राजा बन गए तो उसके बाद में he, like it was the one of the most major wars जो कि उन्होंने fight किया था and marked the close of the empire building and military co- conquest of the ancient India that began with the Mauryan Empire Chandragupta Maurya. So that was the last, also the last war, because उसके बाद में उन्होंने empire building और military conquest को रोक दिया था, because when he saw the bloodshed over in Kalinga, तो उनको वहाँ पे वो चीज़ बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और इसकी वजह से उन्होंने इसको stop. But in the entire history जो चंद्रगुप्त मौर्य और द मौर्यन एम्पायर था, it was the one of the most strongest, because हम यहाँ पे अगर देखें ध्यान से, if you have a look, so this is the map of India and also इसमें साथ में Afghanistan, Pakistan, everything is included. So you can see कि how much area they have already captured. So starting from the Chandragupta Maurya, they have already like they captured entire India और entire area पे like entire India पे सिर्फ एक ही रूल था, that was of the Chandragupta, like Chandragupta Maurya और the Mauryan Empire. Okay, so but after The Kalinga war, Ashoka वहाँ से स्टॉप हो जाते हैं and then the downfall of the Mauryan empire starts from that point of onwards. Okay, so this is all the GK for आज के दिन के लिए। अब तो आज के दिन के लिए सारे gk था, ओके, जो कि indian history and culture से रिलेटेड था। ओके, एक चीज़ जो हमने आपसे प्रॉमिस किया था वो था कि gk bundle. Okay, so GK bundle के बाद में बारे में देखिए हमने आपसे बात किया था और हमने एक पोल भी कंडक्ट किया था जहाँ पे हमने बोला था gk बंडल हम लेके आएंगे और आप में से काफ़ी सारे लोगों का एक अच्छा रिस्पॉन्स आया था। So we are finally starting it. Okay, so will be finally starting the GK bundle. Okay, so GK and current affair जो हमारा डेली बंडल है that will be starting from 16th April onwards. So from 16th April onwards you will start to get the GK bundle. Okay, जो भी लोग सबने सब लाइक जो भी लोग सब्सक्राइब करेंगे उसके लिए उनको वो डेली बेसिस पे मिलता रहेगा। ओके, देखिए मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि आप इसको परचेज ही करिए, but if you want to so you can definitely buy it, because हम यहाँ पे आपको सारा करंट अफेयर्स सब कुछ आप आपको प्रोवाइड कर देंगे। ओके, now what you have to do, you have to make a payment. Okay, आप कैसे इसको परचेज कर सकते हैं, you have to make a payment of rupees 200। तो इसका जो कॉस्ट हमने रखा है that is 200 rupees and this will be for 30 days. Okay, so this is for 30 days, मतलब कि आपको जो डेली बंडल है that you will get for 30 days. तो 30 दिन के लिए आपको ये डेली बंडल मिलता रहेगा। ओके, एवरी डे। तो अगर हम देखें तो एवरी डे जो कॉस्ट आपको बन रही है that is 7 rupees per day. तो 7 रुपीज़ पर डे का कॉस्ट यहाँ पे आपके लिए बन रही है, ठीक है। तो पर डे 7 रुपीज़ ये आपके लिए कॉस्ट है। आपको क्या करना है, आपको ये UPI ID पे 9 singularity at the rate Y B L, ये UPI ID पे आपको पेमेंट करना है। Okay, you have to make a payment on 9 singularity at the rate Y B L. Okay, so इस आईडी पे आपको पेमेंट करना है 9 सिंगुलैरिटी एट द, आप कोई भी पेमेंट ऐप यूज़ कर सकते हैं, गूगल पे यूज़ कर सकते हैं। ओके, गूगल पे यूज़ कर सकते हैं, पेटीएम यूज़ कर सकते हैं और लाइक फ़ोन पे यूज़ कर सकते हैं। Any application you can use to make a payment. Okay, ये आईडी है, इस आईडी पे आप लोग ध्यान से इस आईडी को फिल करें। This is 9 S I N G U L A R I T Y 9 singularity at the rate Y B L. Okay, so this is 9 singularity at the rate Y B L. इसके ऊपर आपको पेमेंट करना है and once the payment is done आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप इज कि आपको एक गूगल फॉर्म मैंने दिया हुआ है। Okay, this is the Google form. Okay, ये इसका लिंक है जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया गया है। Okay, so in the description below also it is provided to you. आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, इस लिंक पे क्लिक करोगे तो एक आपके लिए फॉर्म, गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा। उस फॉर्म में आपको क्या करना है, उस फॉर्म में आपको आपका नाम, आपका व्हाट्सएप मोबाइल नंबर, आपका मोबाइल नंबर अगर सेम है तो सेम नंबर डाल देना, कोई अलग नंबर डालने की ज़रूरत नहीं। जस्ट हमने कभी-कभी किस-, कुछ लोगों का व्हाट्सएप मोबाइल नंबर अलग होता है, मोबाइल नंबर अलग होता है, तो यहाँ पे सेम है तो सेम नंबर डाल देना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो हमने जस्ट यहाँ पे टू फील्ड्स क्रिएट किए हुए, आपका ईमेल आईडी, फिर आपने जो पेमेंट किया उसका स्क्रीनशॉट का, उसका स्क्रीनशॉट या तो पीडीएफ फॉर्मेट में या तो फिर जेपेग या फिर कोई भी इमेज फॉर्मेट में, ओके, कोई भी इमेज फॉर्मेट चल जाएगा यहाँ पे। तो उसको बस यहाँ पे ऐड फाइल पे क्लिक करना और ऐड कर देना। और आप किसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हो वो यहाँ पे टिक कर सकते हो। ये हम जस्ट एक यहाँ पे as in survey part conduct कर रहे हैं कि B B A, B M S, B B M या फिर BCA, आप मल्टीपल ऑप्शंस को भी टिक कर सकते हो। अगर आपको दो किसी एग्जाम के लिए कर रहे हो, मतलब दो स्ट्रीम में जाना चाहते हो किसी एक में, तो आप दो को भी टिक कर सकते हो। आपका सिटी कौन सा है आप यहाँ पे लिख देना और सबमिट कर देना इस फॉर्म को। Okay, once the form is submitted, okay, you will be added into a WhatsApp group. Okay, हम उसमें आपको ऐड कर देंगे। ओके, एंड ऑल्सो आपको ये जो भी रहेंगे, ओके, सो वो व्हाट्सएप ग्रुप में आपको on daily basis from sixteen April onwards आपको मिलते जाएगा, ठीक है। So this is how the process will go. Okay, इस तरीके से ये प्रोसेस फ्लो होगा पूरी तरीके से। सो, आपको डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स एंड gk मिलते रहेगा, डेली बंडल। ओके, जिसमें इसी तरीके जैसा आज आपको वर्कशीट मिल रहा है, तो जैसा आज वर्कशीट हमने आपको दिया हुआ है, सिमिलर काइंड का वर्कशीट आपको डेली बेसिस पे मिलेगा। So that is what you have to read and मतलब आपके लिए एक अच्छा यहाँ पे प्रैक्टिस हो सकता है, ठीक है। So I hope so this is very clear to you. Okay, और कल के दिन में हमारा कंप्यूटर का लेक्चर होने वाला है, ट्वेंटी फर्स्ट डे है, जहाँ पे हम मेमोरी पढ़ने वाले हैं। Memory will be our topic कल के दिन में। So very important out of that. तो अगर आज के नोट्स और वर्कशीट्स डाउनलोड करने हैं आपको तो व्हाट्सएप और Telegram पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्यू आर कोड दिया गया है, स्कैन कर सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ओके, और कोई डाउट रहे तो नीचे कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हो। और मिलते हैं कल के लेक्चर में। Till then take care and good bye.